Hello friends, welcome to diplomawithsonu. आज हम लोग बात करने वाले हैं 2019 इवेंट का management का जो क्वेश्चन था सभी के लिए, ऑल कॉमन के लिए management सब्जेक्ट का, इसका कुछ Objective के बारे में, और इसका हम लोग देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या-क्या क्वेश्चन आया था 2019 में। तो ये management का हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। सो फ्रेंड देखते हैं, आइए। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो कि है वो है which among these is a service business. इनमें से कौन सा ऐसा है जो सर्विस बिजनेस को इंडिकेट करता है? तो सर्विस बिजनेस क्या होता है फ्रेंड? सर्विस बिजनेस उसको हम लोग बोलते हैं कि जो किसी चीज़ को मैन्युफैक्चर ना करे, सिर्फ क्या करे, कस्टमर के लिए एक सर्विस के रूप में काम करे। तो टेक्सटाइल बिजनेस में देखिए, टेक्सटाइल बिजनेस में क्या होगा, क्लॉथिंग पर्पस के लिए हम मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। फिर आता है काउंसलिंग बिजनेस। काउंसलिंग बिजनेस ही यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि काउंसलिंग बिजनेस में कोई भी चीज़ का मैन्युफैक्चर नहीं किया जाता है, सिर्फ कस्टमर के लिए वहाँ पे वर्क किया जाता है। तो यहाँ पे करेक्ट जो ऑप्शन हमारा है वो ऑप्शन हम लोग का counselling business is correct option. So अगला हम लोग देखते हैं अब सेकेंड नंबर क्वेश्चन के, जो कि है which among these is not, which among these is not a manufacturing business. इनमें से कौन सा ऐसा है जो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस नहीं है? तो देखिए प्लास्टिक कंटेनर मेकिंग, तो मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में तो क्या होता है कि जो मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, तो प्लास्टिक कंटेनर मेकिंग इसमें मैन्युफैक्चर होता है, स्मार्टफोन मेकिंग इसमें भी मैन्युफैक्चर होता है। Hair dressing business, hair dressing में कोई मैन्युफैक्चरिंग के काम नहीं है, सिर्फ हेयर ड्रेसिंग का किया जाता है, यानी ये क्या है, एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस नहीं है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा। अब अगला हम लोग देखते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन को। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि economic sector is part of, economic sector जो है किसका पार्ट होता है, इंडस्ट्री का, ट्रेड का, ट्रांसफर ऑफ गुड का या एक्सचेंज ऑफ गुड का। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो है वो ट्रेड है। इंडस्ट्री किसका पार्ट है, तो ट्रेड का पार्ट है, यानी बी ऑप्शन हम लोग का यहाँ पे करेक्ट होगा, बी ऑप्शन। ठीक है फ्रेंड, थर्ड क्वेश्चन हो गया हम लोग का। फोर्थ क्वेश्चन जो है which is an example of globalisation. Globalisation का कौन सा इनमें से एग्जाम्पल है, transportation, media and entertainment, law और डी ऑल ऑफ दीज। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है हमारा वो ऑप्शन है ऑल ऑफ दीज, सभी, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन भी होता है, मीडिया एंड एंटरटेनमेंट भी, लॉ भी, तो ये सभी होगा, होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे ऑल में यहाँ पे करेक्ट।
अब फिफ्थ नंबर जो क्वेश्चन है वो बोला जा रहा है process industry has primary production process as. Process industry जो होता है वो तो प्राइमरी प्रोडक्शन कैसे उसका होता है, कंटिन्यूअस होता है, इंडिविजुअल यूनिट या पार्ट्स ऑफ मटेरियल या डी बिल्स ऑफ मटेरियल। तो यहाँ पे फिफ्थ जो है उसमें हम लोग को होगा कॉन्टिन्यूअस। जब प्रोसेस प्राइमरी में क्या होगा, कॉन्टिन्यूअस होता है, ये ऑप्शन यहाँ पे हम लोग का करेक्ट है। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि है concept of scientific management is given by. Scientific management का कॉन्सेप्ट किनके द्वारा दिया गया था? तो साइंटिफिक management का कॉन्सेप्ट जो है वो एफ डब्ल्यू टेलर के द्वारा दिया गया था। बी ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, एफ डब्ल्यू टेलर। अब अगला हम लोग देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन हो गया, सेवन देखते हैं fourteen principle of management are given by. Fourteen principle management का किसके द्वारा दिया गया था? तो ये हेनरी फ्योल का था। डी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट होगा, हेनरी फ्योल। हेनरी फ्योल के द्वारा दिया गया था फोर्टीन प्रिंसिपल ऑफ management. तो हेनरी फ्योल यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है, हेनरी फ्योल। अब अगला हम लोग देखते हैं eight number question, what is the maximum number of required sole proprietorship in sole proprietorship. Sole proprietorship में मैक्सिमम नंबर कितना होता है? तो ये हम लोग देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, सोल प्रोप्राइटरशिप में क्या होता है, कितना पर्सन होता है, तो सिंपली वन पर्सन होता है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का बी है, जो वन पर्सन बोला गया है। अब एट नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं यहाँ पे। तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे सोल प्रोप्राइटरशिप में वन पर्सन होता है, वही है एकाकिक व्यापार में कि अधिकतम सदस्य जनसंख्या कितनी होती है, तो एक होती है, ठीक है। उसके बाद आता है partnership firm must be registered under. Partnership firm जो है तो किसके अंडर में रजिस्टर्ड होना चाहिए, पार्टनरशिप एक्ट और कंपनीज एक्ट और बोथ और नन। तो इसका जो पार्टनरशिप फर्म जो होता है वो पार्टनरशिप एक्ट के अनुसार रजिस्टर्ड होना चाहिए। ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट होगा, पार्टनरशिप एक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन हम लोग का करेक्ट है, पार्टनरशिप एक्ट वाला, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन को, जो कि है हम लोग अब टेंथ क्वेश्चन को देखेंगे, sole proprietorship is best when. Sole proprietorship कब अच्छा रहेगा, सोल प्रोप्राइटरशिप कब होता है फ्रेंड, जब एक पर्सन के जरूर एक पर्सन ही सिर्फ रहेगा वहाँ, तो सोल प्रोप्राइटरशिप कब अच्छा होगा, जब फ्यू कैपिटल इज इन्वेस्टेड, जब पैसा हम लोग कम लगाएँगे तब सोल प्रोप्राइटरशिप क्या होगा, अच्छा होगा, क्योंकि वहाँ ज़्यादा नुकसान के टेंशन नहीं रहेगा सोल प्रोप्राइटरशिप में। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा, फ्यू, ठीक है, फ्यू वाला क्वेश्चन। उसके बाद आता है इलेवन नंबर जो कि है everyone in the organisation should have, everyone, everyone in the organisation should have, तो ये क्या हो। तो देखिए फ्रेंड इलेवन नंबर जो क्वेश्चन है उसमें बोला जा रहा है कि एवरीवन।
Everyone in the organisation should have, तो सभी के लिए कितना बॉस होना चाहिए? तो सिंपली एक बॉस होना चाहिए। अगर एक बॉस होगा फ्रेंड तो हम बिजनेस क्या होगा, अच्छा से चलेगा। अगर दो से तीन बॉस होगा तो क्या होगा, वहाँ कोऑर्डिनेशन ठीक नहीं होता है। तो इस सिंपली वन बॉस होगा तो बहुत अच्छा से वहाँ पे वर्क होगा। तो यहाँ पे इलेवन नंबर क्वेश्चन का जो आंसर है वो ए ऑप्शन हम लोग का आंसर होगा, वन बॉस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हम लोग का ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन जो कि है what is ensured by functional organisation. Functional organisation से क्या इंश्योर किया गया? तो फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन से ग्रेटर इफिशियंसी के लिए फंक्शन था, उसके बाद में स्टैंडर्डाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन के लिए, फिर डिवीजन ऑफ लेबर। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट है, ऑल ऑफ द एबव। तो इसके बाद हम लोग को थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है कि which technique of project management is developed in Japan. Japan में कौन सा ऐसा टेक्निक इस्तेमाल किया गया प्रोजेक्ट management के लिए? C P M, P E R T या काइजेन या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो कि है काइजेन है। ठीक है, तो सी ऑप्शन हम लोग के यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, काइजेन। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है थर्टी नंबर के forty number question, which among these is not a source of recruitment. इनमें से कौन सा ऐसा है जो सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट को नहीं देता है? तो ये सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट को नहीं करने वाला तो वह है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में सोर्स ऑफ रिक्वायरमेंट रिक्रूटमेंट नहीं होता है। ठीक है, एडवर्टाइजमेंट में होता है, फिर कंसल्टेंसी में भी होता है, सोशल मीडिया पे भी होता है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में सोर्स ऑफ रिक्वायर रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट नहीं होता है। ठीक है, कौन भर्ती का माध्यम नहीं है, यही बात था। तो इसमें आता है रोजगार एक्सचेंज, इसमें भर्ती का कोई माध्यम नहीं होता है। ठीक है, रोजगार एक्सचेंज जिसी को एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के भी नाम से हम लोग जाने। उसके बाद आया high moral leads to. High moral जब कब होगा, जब कब होगा हाई मोरल लीड्स टू, तो हाई मोरल लीड्स टू क्या होता है, ऑन जॉब सेटिस्फैक्शन। जब जॉब सेटिस्फैक्शन होता है तो हाई मोरल होता है, वहाँ पर अच्छा सा वर्क होने लगेगा। फिर आता है who gave the motivation of hygiene. Motivation of hygiene किसके द्वारा दिया गया था? तो मोटिवेशन ऑफ हाइजीन जो दिया गया था फ्रेंड वो हर्जबर्ग के द्वारा दिया गया था। इसका स्पेलिंग देख लीजिए, H E R Z B E R G, Herzberg के द्वारा दिया गया था मोटिवेशन ऑफ हाइजीन। ठीक है, मोटिवेशन ऑफ हाइजीन। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हम लोग का है बी ऑप्शन करेक्ट है, हर्जबर्ग। इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं जो कि है seventy number question, यहाँ पे दिखने में प्रॉब्लम हो रहा होगा, ये चलते हम आपको आगे ही बता देते हैं। देखिए which among these is a financial statement. Financial statement कौन होता है? जर्नल होता है। देखिए जर्नल, जर्नल होगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट या बैलेंस शीट। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो होता है वो होता है बैलेंस शीट। बैलेंस शीट क्या होता है हम लोग का, यहाँ पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन हम लोग का है बैलेंस शीट। यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। फाइनेंशियल स्टेटमेंट कौन होता है, तो वो होता है बैलेंस शीट होता है, ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो कि है eighteen number question. Eighteen number question में बोला गया क्या कि which author developed X Y of motivation. कौन सा ऑथर डेवलप किए थे एक्स वाई मोटिवेशन को? तो एक्स वाई मोटिवेशन जो डेवलप किया गया था एम सी ग्रेगर के द्वारा डेवलप किया गया था, ठीक है। M C Gregor, M C Gregor ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एम सी ग्रेगर के द्वारा यहाँ पे डेवलप किया गया था एक्स वाई मोटिवेशन, ठीक है। उसके आगे हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट में और 19 नंबर क्वेश्चन में क्या है, अप्रेंटिस इज, अप्रेंटिसशिप, अप्रेंटिसशिप क्या होता है? तो ऑन जॉब ट्रेनिंग। अप्रेंटिसशिप जो होता है ऑन जॉब ट्रेनिंग होता है। आप भी सुने होंगे कोई भी अप्रेंटिस करता है तो अप्रेंटिसशिप में क्या होता है कि उसको जॉब भी पे भी और ट्रेनिंग भी लेता है, क्योंकि उसको ट्रेनिंग भी देगा और मतलब हाफ पेमेंट लगभग देता है। जैसे टेन थाउजेंड अगर उसका इन-, इनकम है मंथली तो उसको फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स में वहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा, ठीक है, फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स में। अब आगे हम लोग देखते हैं और भी पॉइंट्स के बारे में, जो कि है Workmen's Compensation Act. Workmen's Compensation Act कब पास हुआ था, कब एक्सट्रैक्ट किया गया था? तो वर्कमैन कॉम्पनसेशन एक्ट ये हमारा आया था 1923 में। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हम लोग को करेक्ट है, 1923 में आया था। तो यहाँ पे हम लोग 20 Objective क्वेश्चन को किए। अब देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन में क्या क्या है जो समझ लेते हैं। सिर्फ give example of a service business with brief introduction. Service business का इंट्रोडक्शन दीजिए और कुछ एग्जांपल दीजिए। तो सर्विस बिजनेस का इंट्रोडक्शन आप लोग दे सकते हैं कि जो भी मैन्युफैक्चर नहीं किया जाएगा तो सर्विस बिजनेस में जाएगा। और सर्विस बिजनेस में क्या होगा तो वो कंसल्टेंसी होगा। तो कंसल्टेंसी में क्या होता है कि वहाँ पे कोई भी चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग नहीं किया जाता है। और इंटरटेनमेंट और बैंकिंग, टेलीकम्युनिकेशन और कॉल सेंटर, तो ये सब यहाँ पे आंसर इसको में लिख सकते हैं आप लोग। व्हाट इज़ मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, तो उसका जो मैं मैन्युफैक्चर जिसको कर सकते हैं तो एग्जांपल दे दीजिएगा उसका कि मोबाइल फ़ोन ये सब, तो अच्छे से इसको आप बढ़ा के लिख सकते हैं। Define industry business trade with example, तो ये सब भी हो जाएगा, ठीक है। What is intellectual property act, तो ये सबको हम आपको बता देंगे। अगला जो हम वीडियो बनाएंगे उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी करा देंगे। यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको हम दिखा देते हैं कि कितना सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कैसा है, ठीक है। देख लीजिए, सिर्फ हम आपको दिखा देते हैं, नोट करना होगा नोट कर सकते हैं।
ठीक है फ्रेंड, तो ये सब क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप लोग। देखिए यहाँ तक हो गया पी ई आर टी तक। तो यही सब क्वेश्चन था फ्रेंड। ट्वेंटी क्वेश्चन को हम लोग किए, अगला में हम लोग इसको सब्जेक्टिव को करेंगे और भी कर लेंगे। टू थाउजेंड ट्वेंटी का भी कुछ कुछ क्वेश्चन को करेंगे, Objective क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को। सो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी अगले वीडियो जब आए तो उसको आप देख सकें, उसको भी आप लोग को लाभ मिल सके। So thank you all and please do like share and subscribe diploma with Sonu.